इमेल या जीमेल यहार यह दोनों टॉपिक इतने जाधा कंफ्यूज करते हैं लोगों को कई बार क्या होता है कि इंटर्व्यू में इस सवाल पूछ ले जाता है कि इमेल और जीमेल में क्या अंतर होता है जातर लोग बोल देते हैं कि यह दोनों एक ही होते हैं जो कि नहीं है अब यहां पर सवाल यहां आता है कि email क्या होता है दूसरे सवाल आता है कि Gmail क्या होता है और तीसरा सवाल कि इस email और Gmail में क्या अंतर होता है तो दोस्तों मैं रहुल और शुरू करते हैं आज का topic सबसे पहले सवाल यहां पर आता है कि email क्या होता है दोस्तों email का पूरा मतलब ह तो यह process था mails को भेजने का, mails यानि चिठ्थिया, तो उन्हें भेजने का यह process था, उसके बास जमाना बदल गया, चीज़े online आ गई, और computer to computer mail भेजे जाना लगा, तो यहां भी क्या होता है, कि जब computer to computer mail को भेजा जाता है, तो उसे बोलते है email, यानि कि electronic mail, अब यहां पर दूसरी time आती है, कि Gmail क्या होता है, देखो Gmail का पूरा मतलब होता है Google mail, अब यहां पे offline भी हाप पे, जब आपने चिठ्थी लिखी, तो उसे पहुचाने का काम कौन करता था, postman, same like, यहां पे जो आपकी चिठ्थी है, एक computer से दूसरे computer, पहुचाने का जो काम है, वो करता ह Gmail, तो Gmail के एक service provider है Google की तरफ से, जो कि आपके mail को दूसरे computer में भेजता है, अगर उसके पास भी Gmail ID है तो, अब इसके बाद यहां पे, जैसे Yahoo mail हो गया, Gmail हो गया, Gmail यानि Google mail, या फिर Hotmail हो गया, कोई भी mail service provider है, तो वहां पे जो यह mails है, जो आप लिखते हो, उन्हें एक computer से दूसरे computer में भीजने के लिए, यूज किया जाता है, तो clear हो रहा है, कि जो भी आप mail लिखते हो, वह आपका email है, और यहां पे जो आप mails को भेजते हो, Gmail की तरफ से, तो Gmail के आपका service provider है, तो असान भाशा है, चिट्थी equal to email, और postman equal to Gmail, clear हो गया, तो दोनों का अंतर भी कह confusion रहता है, I hope कि जो topic हो आपको clear हो, दोस्तों अगर video अच्छी लगी हो, तो please like करें, share करें, और साथ एक छोड़ा सा comment करके बताएं कि video आपको कैसा लगा, thank you